नमस्कार स्वागत आपका देली डैली नीज में कप्तान विराड कोहली की पहली पसंद रवी शास्तृ अब भारते तीम के कोच बन चुके है बही रवी शास्तृ को भी अब उनकी पसंदिदा तीम भी मिल गई है शास्त्री की मर्जी के अनुसार भरत अरुंगेन बाजी कोच बन गए है और आशीधर फिल्डिंग कोच नई खबर है कि रवी शास्त्री का सालाना वेतन लगभग आठ करोड रुपे होगा जो की अनिल कुमले से कहीं जादा होगा आपको बता दें कि पूर्व कोच अनिल कुमले को लगभग साड़े छे करोड रुपे मिलते थे इसका मतलब रवी शास्त्री को अनिल कुमले से लगभग देड़ करोड रुपे जादा मिलेंगे इस सब के बीच सबसे एहम बात ये है कि कुमले ने अपने वेतन में जितनी बड़ो उत्री की मांग की थी रवी शास्त्री को उतना ही वेतन बढ़ा कर दिया गया है तीन अन्यकोच भरतरुन आरशीदर और संजय बांगल को दो से तीन करोड रुपे के बीच मिलने का अनुमान है टीम इंडिया के नए हेड कोच रवी शास्त्री ने मंगलवार को बी सी सी आई की प्रेस कॉन्फरेंस में ये कहा कि राहुल ड्रविड और जहेर खान दोनों ही बहतरीन और अनुभवी क्रिकेटर्स है और अगर वो टीम इंडिया को किसी भी तरह की कोई सलाह देते हैं तो वो भारते टीम के लिए बहुत कीमती होगी